हेलो फ्रेंट्स मेरे टेरिस गार्डन में आपका स्वागत है फ्रेंट्स सर्दियों आते ही और जो सर्दियों वाले पौदे हैं उनमें फ्लाविंग शुरू हो जाती है और ऐसा लगता कि धरती ने श्रंगार किया है और इस तरह से रंगोली जैसा भी महौल बन जाता है तो इसको लगा सकते हैं और यह ऐसा प्लांट है कि लुग इसके अगले साल伙सा वी देते हैं खर सारी color यह हैं यह है गेंदा का और इंज कळलर का बहुत सुन्दर लगता है यह color आब यह यलो color में है यह medicinal plant है वह सारी दवाल यह में इसका प्योग किया जाता है अगला है क्यालोंडुला का यह भी ब्यूटी प्रडुक्त में यूज होता है तो इसकी जो सुख सुख फूल है इनको हटाते रहें तो अच्छे से ब्रांचे जाएंगे और खुब प्रादम होगी और बसंद के टाइम पर यह बहुत ही संदर लगते हैं इसमें औरेंज कलर भी आता है यह ड्यक्त पॉम पॉम्पॉम यह काफी सुख सुख गएं और यह तो काफी टाइम तक चलते हैं कि ऐसे स किये जाए तो जरेंशियम का यह प्लांट और इसमें भी काफी कलर आते हैं और यह 20 स्दॉप सल चलने वाला प्लांड है परलेंद इसमें काफ है बहुत सुंदर प्लांट लगता है इसकी सुख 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 फुल अठाते रहे तो खूब सारी ब्रांची जिसके आती है और बहुत टाइम तक ये फ्लाविंग करता है अब बहुत ही सुंदर लगता है इसके बर्स अगयरह बालसम का देखे किता सुन्दर लग रहा है इसकी पतियं किती सुन्दर है कलर फूल एक पूल रहा है काफी सुन्दर पॉला लगता है यह है गजनिया का इसमें वर्स आ रही है फ्लावड में होके चुके है तो इस तरह की सुखी डालियों को अटाते जा तो अच्छी से ब्रांचे जाएंगी तुशे डिन में है यह काफी टाइम तक चलता है गलु में भी यह फ्लावडिन करता है तो इसके बस केर की जाए थोड़ा सा ज्यादा दूप की जरुत नहीं होती है गर्मियों में इसको थोड़ा सा एक दो गंड़े की सुखे की दूप दे तो बहुत अब्ला प्लांट यह साल्विया का एक बहुती सुन्दर से खुल आते हैं रेट कलर के और भी कलर आते है है तो यह वी कास सुन्दर लगता स्थकी इता उपनाट लगता इसके फ्राव्वि development होती है यह दूसरा है है यह सिनेरिया का परपल करें के व्रागिंग हो रही है और सुंदर लगनेशेड़ घुच्छो में यह फूल आते हैं वर्ट कितनी आई हुए हैं इसमें यह भी अपने गार्डन में लगा सकते हैं सर्दियों में यह सब लगाएं तो काफी सुंदर लगता गार्डन और अगला प्लांड है यह कलांचुई का इसमें भी कई रंग आते हैं अलगला कलर में स्प्रॉल्म होती है यह सब्लों करता है इसको जादा दूब में पसंद है और जादा पानी भी नहीं पसंद है तो इसको भी लगा सकते हैं और अगला प्लांट है यह एस्टिप का यह भी देखिए काफी सुंदर कर लगता है। इसके प्फालक जरसे होते हैं तो जब बिन हढब सब्सक्रोण है यह इस में दिखिए यह वा站 कलर की इस तरह से फ्लावरिंग होती है और उसके अंदर ये हड़ जासा शेव में दिखाई देता है तो इसको विलीडिंग हड बोलते हैं ये भी ज्यादा धूप में चलना वाला नहीं है मतलब कम धूप में चल जाता है और इसको छंकर धूप आती हो वहां रखें इसकी बाइन जाती है ये वेल जाती है तो इस तना रसलब ट्रावी होती है ये अ झाल झाल